क्या कुछ हुआ है बीते सत्र में कि इस तरह की मजबूती बरकरार रही है और किन इवेंट्स पर रखनी है नजर हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन, जानते हैं मेरे सहयोगी दीपांशु स्टूडियो में मेरे साथ जुड़ चुके हैं। दीपांशु, गुड मॉर्निंग। हम हफ्ते की क्लोजिंग की तरफ बहुत अच्छे नोट पर जा रहे हैं, क्या लग रहा है, क्या कुछ हुआ है महीने का आखिरी note?
एब्सोल्युटली। हफ्ता ही नहीं महीना भी नेहा बहुत ही शानदार महीना रहा है बाजारों के लिए और बहुत ही बढ़िया एक्शन आपने कल फिर से आते हुए देखा है।
Exactly, of course.
आज सुबह तो एसजीएक्स निफ्टी आग लगा रहा है, 200 पॉइंट की तेजी आपको दिख रही है।
I don't remember the last time triple digit gains के साथ हमने शुरुआत देखी थी।
एब्सोल्युटली, इतनी जबरदस्त गेन तो बहुत रेयर हम देखते हैं, स्पेशली जिस तरह का माहौल रहा है चार पांच महीनों का। बट बहुत ही बढ़िया संकेत आपको आते हुए दिख रहे हैं और इसी का इंपैक्ट आप देख रहे हैं। अब खबर कैसी भी हो, बाजार का रिएक्शन इस समय पॉजिटिव है। खबर यही है, एज एक्सपेक्टेड यूएस में मंदी आ चुकी है। टेक्निकल डेफिनेशन या टेक्स्ट बुक डेफिनेशन के साथ आप अगर जाएं तो कल Q2 GDP data का पहले एस्टिमेट आया था, ये दो बार रिवाइज होगा बट रिवीजन में ज्यादा बदलाव नहीं होता है, एक पॉइंट दो पॉइंट ऊपर नीचे ही हो सकता है। तो माइनस जीरो पॉइंट नाइन परसेंट का ये आंकड़ा आया है। अनुमान 0.3 से 0.6 परसेंट की ग्रोथ का था, तो उसके सामने माइनस जीरो पॉइंट नाइन परसेंट का अगर आपका <laughs> जीडीपी डेटा आया तो काफी खराब माना जाएगा इसे। और पिछली तिमाही में नेगेटिव 1.6 परसेंट था, तो टेक्निकली दो तिमाही अगर आपके लगातार नेगेटिव ग्रोथ आती है तो उसे मंदी का संकेत माना जाता है। बॉन्ड यील्ड तो कभी काफी समय से उलट चुकी है और वो भी वाइडन हो चुकी है, तो दोनों मंदी के संकेत आपके लिए क्लियर स्क्रीन पर सामने है। पर कहा जा रहा है कि ये मंदी नहीं है। इनफैक्ट कल व्हाइट हाउस की भी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, <clears throat> फेड ने अपने स्टेटमेंट में ऑलरेडी कह दिया कि हमें तो मंदी इस समय नहीं दिख रही है। तो टेक्निकली तो मंदी आ चुकी है, बट यूएस में ऑफिशियली ये डिक्लेयर उनका नेशनल ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स करता है, जिसने नहीं करा है ये, क्योंकि वो कह रहे हैं कि इस समय मंदी के हालात नहीं है, आर्थिक स्थिति काफी मजबूत है, कंपनीज के नतीजे तो हम देख ही रहे हैं शानदार आ रहे हैं और आज ज्यादातर आप नतीजों का ही रिएक्शन देख रहे हैं जिसकी वजह से बाजार पॉजिटिव है। और साथ ही रोजगार हिस्टोरिक लेवल्स पर है, अनएम्प्लॉयमेंट हिस्टोरिक लेवल्स पर आपको दिख रहा है। इनफैक्ट कल साप्ताहिक बेरोजगारी के आंकड़े भी आए थे, ढाई लाख के आसपास हैं, जो रिकॉर्ड निचले स्तर के से ज्यादा दूर नहीं है। और पिछले हफ्ते के मुका-, मुकाबले 5000 की कटौती हुई है बेरोजगारी के आंकड़ों में। तो वहां से अगर आप देखें तो मंदी नहीं है, बट हाँ अगर आप टेक्निकल डेफिनेशन से जाएं तो डेफिनेटली मंदी है। बाजार ने कंप्लीटली इसको इग्नोर करा है, कोई रिएक्शन हमने आते हुए नहीं देखा। इनफैक्ट अगर आप देखें तो डाउ कल एक बार फिर से लगातार दूसरे दिन तेजी बनती हुई दिखी, 330 अंक उछलकर दिन की ऊंचाई पर डाउ बंद हुआ। 1% से ज्यादा की तेजी आपने Nasdaq और SP500 में देखी, सवा परसेंट ऊपर रसल 2000 था। ब्रॉड बेस्ड रैली आपने एक बार फिर से कल अमेरिकी बाजारों में आती हुई देखी। 10 साल की बॉन्ड यील्ड अब 2.7% के भी नीचे आ गई, तो ये लगातार गिरती हुई दिख रही है। हालांकि रेट्स ऊपर गए हैं और बाकी संकेत उतने पॉजिटिव नहीं है, बट बाजार ने जीडीपी डेटा को तो कंप्लीटली इग्नोर कर ही दिया है। कहां पर करा है बाजार ने फोकस? नतीजों पर। और हम देख रहे हैं दिग्गज आईटी कंपनीज के नतीजे ज्यादातर अच्छे आते हुए दिखे हैं और उस पर पॉजिटिव रिएक्शन भी दिख रहा है। Amazon, Apple, हालांकि इनके नतीजे बाजार बंद होने के बाद आए और इसलिए आप देख रहे हैं अमेरिकी फ्यूचर्स में इस, इस समय बड़ा एक्शन दिख रहा है, क्योंकि पोस्ट मार्केट Amazon का शेयर 12 परसेंट ऊपर आपको दिखा है, इसलिए NASDAQ फ्यूचर्स आपको एक सवा एक परसेंट ऊपर दिख रहा है। बट ड्यूरिंग मार्केट आवर्स भी Amazon, Apple दोनों ही पॉजिटिव टेरिटरी में थे। हालांकि Meta, Facebook का शेयर साढ़े पांच परसेंट गिरा था क्योंकि इनके काफी कमजोर नतीजे आते हुए दिखे हैं। बट ओवरऑल ज्यादातर नतीजे अनुमान से बेहतर आ रहे हैं। दिग्गज IT का पूरी तरह से बाजार को सहारा है और इसकी वजह से पॉजिटिव मोमेंटम बना हुआ है। आज शेवरॉन और एक्सॉन मोबिल दोनों ऑयल जायंट्स के नतीजे आने वाले हैं, अनुमान बहुत ही मजबूत नतीजों का है। एस्ट्राजेनेका और प्रॉक्टर एंड गैम्बल के भी आज नतीजे आने वाले हैं, तो इस पर भी बाजार का फोकस पूरी तरह से बना रहेगा। यूरोप में थोड़ा मिला जुला एक्शन था आज, वहां पर उनका इन्फ्लेशन और जीडीपी डेटा दोनों आएंगे, तो उस पर भी बाजार की नजर बनी रहेगी। डॉलर इंडेक्स लगातार दूसरे दिन हमें सुस्त होते हुए दिखा, अब तो 106 पर आ गया है, तो वहां से कमोडिटीज को अच्छा सपोर्ट कल मिला है। सोने में हमने एक बहुत ही शानदार देखी तेजी देखी, इनफैक्ट मार्च के बाद सबसे बड़ी इंट्राडे मूव सोने में आई है। अभी भी 1750 के ऊपर आपको सोना दिखेगा। चांदी 20 डॉलर पर आ गया है, तीन तीन हफ्ते की ऊंचाई पर ये दोनों प्रेशियस मेटल्स आपको ट्रेड करते हुए दिख रहे हैं। कच्चे तेल की बात करें तो यहां पर 107 के आसपास ब्रेंट बरकरार आपको दिख रहा है। नेचुरल गैस में हालांकि ऊपरी स्तरों से थोड़ी गिरावट आपने आती हुई देखी है। बेस मेटल्स में भी बढ़त थी, कॉपर तीन हफ्ते की ऊंचाई पर है, चीनी में थोड़ा रिबाउंड आपको आते हुए दिखा है, कॉटन भी अच्छा था। तो कमोडिटी बाजार में थोड़ा रिबाउंड के संकेत जरूर हैं, बट ओवरऑल मार्केट्स का बहुत ही बढ़िया संकेत आ रहा है। नतीजों पर ज्यादा रिएक्शन है, बुरी खबर को इस समय तो डिस्काउंट कर ही रहा है बाजार।
दीपांशु, आपकी कमेंट्री से मुझे एक बात समझ में आ गई कि खबर कैसी भी हो, ये मार्केट डिसाइड करेगा कि रिएक्ट किस पे करना है।
एब्सोल्युटली मोमेंटम जिस तरफ है उसी तरफ बाजार जा रहा है।
<clears throat> बिल्कुल, और वही होता हुआ दिखा है, which is good news for us. चलिए, शुक्रिया दीपांशु वो पूरी डिटेल रखने के लिए।